हेलो क्लास, यहाँ पर प्रॉफिट एंड लॉस का क्वेश्चन सेशन स्टार्ट हो रहा है अभी। टाइप वन से स्टार्ट करेंगे, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चंस। बेसिक क्वेश्चन में हम क्या सीखेंगे? सेंटेंस को कन्वर्ट करना मैथमेटिकल इक्वेशन में। देखो क्वेश्चन क्या है, a shopkeeper buys a toy for rupees, buy किया टॉय रुपीज टू फिफ्टी में। बाय किया मीन्स क्या, ये इसका कॉस्ट प्राइस हुआ। हम लोग पहले भी डेफिनेशन में पढ़ चुके हैं कॉस्ट प्राइस के डेफिनेशन में, बाय, परचेज, पेड और एक्सपेंसेस, सारा क्या है, कॉस्ट प्राइस है। कॉस्ट प्राइस हुआ हमारा टू फिफ्टी। सेल किया इसी टॉय को कितने में, रुपीज टू एटी फाइव में। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, सेलिंग प्राइस जो है वो टू एटी फाइव है और सेलिंग प्राइस हम देख रहे हैं, सेलिंग प्राइस टू एटी फाइव ग्रेटर है कॉस्ट प्राइस टू फिफ्टी से। इसका मतलब क्या, जब सेलिंग प्राइस ग्रेटर होता है कॉस्ट प्राइस से तो प्रॉफिट हमें होता है, और profit is equal to S P minus C P, ठीक है। टू एटी फाइव अब minus two fifty is equal to thirty five. Profit percent is equal to profit upon CP into hundred. मैंने आपको बताया था ना कि डिनोमिनेटर में हमेशा सीपी होगा। प्रॉफिट थर्टी फाइव है, सीपी हमारा है टू फिफ्टी इंटू हंड्रेड। इसे सोल्व आउट करिए, आपको फोर्टीन परसेंट आंसर हो जाएगा। इसमें क्या हो रहा है वो सिचुएशन को आप समझे। सिचुएशन क्या कह रहा, हम्म, सिचुएशन क्या कह रहा, देखो एक शॉपकीपर है, शॉपकीपर समझो कि एक शॉपकीपर है ये, इसने क्या किया, टॉय को परचेज किया, खरीदा। कहाँ से खरीदा, कहीं से खरीदा होगा। सपोज करो कि ये स्टोर से परचेज किया, बहुत सारे टॉय है यहाँ पर, कई सारे टॉय है, इसने परचेज किया। ये क्या है, टॉय स्टोर है, ये स्टोर से परचेज किया ये शॉपकीपर ने। कितने में परचेज किया, टू फिफ्टी रुपीज में। तो इसका मतलब टॉय जो है, टॉय का कीमत इस शॉपकीपर के लिए दो सौ पचास हुआ, और फिर उसने इसी टॉय को सेल आउट कर दिया कितने में, रुपीज टू एटी फाइव में। तो हम लोगों का कंसंट्रेशन बस इस शॉपकीपर के लिए होगा, हमें कोई मतलब नहीं है किसको बेचा, हमें बेचा या किसे बेचा उससे मतलब नहीं है, हमें मतलब बस है ये शॉपकीपर कैसे। तो ये शॉपकीपर के लिए टॉय का कॉस्ट प्राइस दो सौ पचास, इस शॉपकीपर के लिए सेलिंग प्राइस टू एटी फाइव, ठीक है। और फिर हमें कैलकुलेशन जो भी है हमारा प्रॉफिट का S P minus C P upon C P into hundred, वो सोल्व आउट करेंगे, हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राहुल ने परचेज किया है एक टेबल बारह सौ ट्वेल्व सिक्सटी रुपीज में परचेज किया टेबल रुपीज ट्वेल्व सिक्सटी में। Due to some scratches on its top he had to sell it for rupees eleven ninety seven. Sell कितने में किया? रुपीज वन वन नाइन सेवन में। परचेज मतलब क्या? कॉस्ट प्राइस क्या हुआ? एक टेबल है हमारे पास, कुछ स्क्रैचेस को लेकर टेबल स्क्रैच आ गया टॉप पे, तो सीधी सी बात है कोई भी ऑब्जेक्ट जो है जब कोई स्क्रैच हो जाए या ओल्ड हो जाए तो उसे हमें सस्ते दाम पर सेल आउट करना पड़ता है। तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, सेलिंग प्राइस जो है हमारा वो कॉस्ट प्राइस से कम है, तो बट ऑब्वियस है कि लॉस होगा। अब लॉस कितना होगा, तो सीपी माइनस एसपी, सीपी कितना है वन टू सिक्स जीरो, एसपी कितना है वन वन नाइन सेवन, ये कितना आ जाएगा रुपीज सिक्सटी थ्री। लॉस परसेंट निकालना है हमें, निकालना क्या है लॉस परसेंट, तो loss percent is equal to loss upon CP into hundred. Loss कितना है सिक्सटी थ्री, सीपी कितना है one two six zero into hundred percent. इसे सोल्व आउट करेंगे अब फाइव परसेंट हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, sixty three twenty twenty five, five percent हमारा आंसर है। ठीक है, अब हम लोग नेक्स्ट, मोहनलाल ने परचेज किया एक ओल्ड स्कूटर। क्या किया, एक ओल्ड स्कूटर को परचेज किया, परचेज ओल्ड स्कूटर कितने में, रुपीज ट्वेल्व थाउजेंड। परचेज किया मतलब कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस क्या है ट्वेल्व थाउजेंड। फिर उस पर जो है स्पेंड किया, किस पे स्पेंड किया, स्कूटर का ही ओवरऑलिंग कराने में। ओवरऑलिंग मतलब रिपेयरिंग, जो भी कुछ डैमेज हो गया हो उसे रिपेयर करने के लिए। तो amount expended on overhauling is equal to rupees two eight five zero. मैंने आपको बताया था ना, ये सारे टर्म्स जो है ओवरहेड एक्सपेंसेस के कैटेगरी में आते हैं। टैक्स, टैक्स के अंडर में sale tax, VAT, value added tax, labour charge, किसी भी तरह का एक्सपेंसेस और, अ, ओवरऑलिंग, ओवरऑलिंग मतलब रिपेयर, रिपेयर प्लस सर्विसिंग, ठीक है। तो ये सब क्या करता है, ये सब जो हमारा कॉस्ट होता है प्रोडक्ट का उसमें एडअप करता है ये सब सारे चार्जेस, जिससे हमें इफेक्टिव कॉस्ट प्राइस मिलता है। तो अब हमारा टोटल कॉस्ट प्राइस, टोटल या इफेक्टिव कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा, दोनों को ऐड कर देंगे, दोनों को ऐड करेंगे तो क्या आएगा, 148500। अब सारा कैलकुलेशन हम लोग फिर इसी पर करेंगे। अब इसने क्या किया कि ही सोल्ड स्कूटर को सोल्ड कर दिया अपने दोस्त के पास, यानी सेलिंग प्राइस जो है स्कूटर का कितना हो गया, rupees 13860। How much percent did he gain और लूज। अब पहले हमें मालूम होना चाहिए कि ये गेन कर रहा है या लूज कर रहा है, उसके बाद ही निकालेंगे ना गेन परसेंट या लूज परसेंट। तो देखो यहाँ पर सेलिंग प्राइस बड़ा है या कॉस्ट प्राइस बड़ा है, यहाँ पर कॉस्ट प्राइस हमारा ग्रेटर है सेलिंग प्राइस से। जब कॉस्ट प्राइस ग्रेटर हो तो क्या होता है, हमें लॉस होता है। तो लॉस हुआ, लॉस कितने का हुआ आप कैलकुलेट, ये रुपीज 990 के बराबर होगा। Zero fifteen, fifteen minus six nine, seventeen minus eight nine, okay nine ninety. तो ये तो हमें पता चल गया कि हमें लॉस हुआ। लॉस कितना हुआ, तो लॉस रुपीज 990 का हुआ। लॉस परसेंट हम कैसे निकालेंगे, loss percent is equal to loss upon CP into 100, ठीक है। इसे आप कैलकुलेट करो, 990 अपॉन सीपी कितना है, 14850 इंटू 100। ऐसे सॉल्व आउट करोगे आपको six two by three percent आपका आंसर हो जाएगा। ओके, देखो इस क्वेश्चन को बनाने से पहले मैं आपको कुछ सिंपल से जो है क्वेश्चंस डिस्कस करूंगा। आपने एक कैमरा जो है बेचा, क्वेश्चन को पढ़ लो एक बार। A dealer sold a camera for rupees 1080, gaining one by eight of its cost price. Find cost price of the camera and the gain percent earned by the dealer. ठीक है, आपने एक कैमरा सेल किया, सेल किया रुपीज 200 में, तो जब कैमरा को सेल किया टू जीरो में, दो सौ में, तो कैमरा कुछ परचेज भी किया होगा आपने कहीं से, या आपको मैन्युफैक्चर किया होगा, या तो आपके पास कैमरा कहाँ से आया, या तो आपने कहीं से परचेज किया होगा, यानी कुछ कीमत दिया होगा, यानी कॉस्ट प्राइस कुछ होगा कैमरा का, वो आपको अभी मालूम नहीं है, ठीक है। लेकिन आप ये कह सकते हैं कि जब मैंने दो सौ रुपये में कैमरा को बेचा तो हमें सौ रुपये का प्रॉफिट हुआ, हमें प्रॉफिट हुआ रुपीज हंड्रेड का जब मैंने उसे सेल किया रुपीज टू हंड्रेड में। तो कॉस्ट प्राइस कितना होगा, तो आसानी से निकल सकता है कि प्रॉफिट बराबर S P minus C P, profit है हमारा सौ, एस पी है दो सौ, तो सी पी निकालना है तो एल इज इक्वल टू के इस साइड यानी एल एच एस में करेंगे तो C P is equal to two hundred में तो हंड्रेड यानी सौ रुपया। कॉस्ट प्राइस कितना है कैमरा का, सौ रुपया। तो हम क्या देख रहे हैं, जब सौ रुपया प्राइस है कैमरा का, उसे सेल किया मैंने दो सौ में, तो मैंने बोला था कि सौ रुपये का हमारा प्रॉफिट हुआ, ठीक है। तो वही चीज यहाँ पर भी कह रहा कि कोई भी चीज को बेचा, जब मैंने सेल किया इसे रुपीज वन जीरो एट में, तो हमें, हमें गेन हुआ। गेन कितना हुआ, one by eight of cost price, one by eight of cost price. तो हमें पूछ रहा कि कॉस्ट प्राइस क्या होगा और गेन परसेंट क्या होगा। तो ठीक है, कॉस्ट प्राइस पूछ रहा है तो let cost price is equal to rupees X, और since gain is equal to S P minus C P, gain is equal to one by eight of cost price, cost price X है, S P one zero eight zero minus cost price X. X को एल एच एस में लाते हैं, एक्स को एल एच एस में लाएंगे तो ये प्लस में आ जाएगा, is equal to one zero eight zero. इसे आप सॉल्व आउट करिएगा, x plus eight x upon eight into one zero, sorry is equal to one zero eight zero, x plus eight x is equal to one zero eight zero into eight, nine x is equal to one zero eight zero into eight, x is equal to one zero eight zero into eight upon nine. ये आपका आंसर आ जाएगा रुपीज नाइन सिक्सटी। नाइन सिक्सटी क्या है आपका, एक्स, एक्स क्या है, कॉस्ट प्राइस, ठीक है, कॉस्ट प्राइस रुपीज नाइन सिक्सटी।
अब गेन परसेंट निकालना है। गेन परसेंट क्या होता है? Gain upon CP into hundred. Gain कितना होगा? SP minus CP upon CP into hundred. SP हमें मालूम है one zero eight zero, CP हमें मालूम चला nine six zero upon nine six zero into hundred. इसे आप सॉल्व आउट करेंगे तो आपको आंसर आ जाएगा twelve one by two percent. ठीक है, देखो इस क्वेश्चन में एक वर्ड आया है आउटले। आउटले का आपको मीनिंग जो है डिक्शनरी में देखना पड़ेगा। अगर आप नहीं देखना चाहते हैं तो मैं इसका मीनिंग बता देता हूँ क्या होता है। Outlay means an amount, an amount spent on something, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, कॉस्ट प्राइस ही कहते हैं। किसी भी अमाउंट पर जो हमने खर्च किया उसे ही कॉस्ट प्राइस कहते हैं। जैसे आपने कॉलगेट पे खर्च किया सौ रुपया, तो आपके लिए ये कॉस्ट प्राइस हो गया रुपीज हंड्रेड। ठीक है, यानी यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, one by eight of her cost price. तो ये क्वेश्चन जो है हमारा वो पिछले क्वेश्चन की तरह ही है। This is same as previous one, question number four. बस गेन के जगह पर यहाँ पर लॉस आ गया है। तो ठीक है, हम लोग बनाते हैं। सेलिंग प्राइस क्या है इसका पेन का, rupees fifty four, loss one by ten of cost price. तो लॉस इज इक्वल टू क्या होता है, लॉस इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, S sorry CP minus SP. CP को हम लोग सपोज करते हैं एक्स, सीपी को हम लोग सपोज किए x minus SP one by ten, या फिर कह सकते हैं इसे x by ten minus x is equal to minus S P, ये माइनस एस पी है, x minus ten x upon ten is equal to minus S P is equal to minus nine x upon ten is equal to minus S P. Minus minus cancel हो, हो जाएगा, तो एस पी बराबर क्या आएगा, एस पी बराबर nine x upon ten, S P बराबर nine x upon ten. S P कितना दिया हुआ, fifty four is equal to nine x upon ten, this means x is equal to fifty four into ten upon nine is equal to rupees sixty.
ठीक है, अब लॉस परसेंट निकालना है हमें। Loss percent is equal to loss upon CP into hundred. Loss हमें मालूम है सिक्सटी, सीपी हमें मालूम है, सीपी कितना आया हमें, सॉरी लॉस हमें नहीं मालूम है, CP minus SP upon CP into hundred. ये जो हमें निकला वो सीपी निकला ना, क्योंकि एक्स निकला और एक्स को मैंने सपोज किया था सीपी, सीपी है सिक्सटी, एसपी है फिफ्टी फोर, सिक्सटी इंटू हंड्रेड। इसे आप सोल्व आउट करेंगे टेन परसेंट आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसको ब्रैकेट में परसेंट हो गया सभी में। ओके, ये थोड़ा सा ट्विस्टेड क्वेश्चन है, बाकी बहुत ही एडवे-, बहुत ही मज़ा आएगा इस क्वेश्चन को सोल्व आउट करने में। मैथ जो है ना, एक बार अगर आपको आदत लग गई, और ख़ास करके मेरे वीडियो देखने के बाद, तो आपको जो है श्योर है कि आपको आदत लगेगी ही मैथ बनाने का। अब देखो इसमें क्या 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 कह रहा, selling price of an air conditioner is equal to one one by three of its cost price. तो क्या करना है हमें, गेन परसेंट हमें निकालना है। ठीक है, तो S P is equal to four by three C P, इसको ये लिख सकते हैं। अब देखो gain percent is equal to क्या होता है, gain upon C P into hundred, denominator will be always C P. Gain is equal to S P minus C P upon C P into hundred, gain is equal to S P upon C P minus C P upon C P into hundred. ठीक है, तो इसमें भी क्या करेंगे, अब इस सी पी को हम लोग एल एच एस में ले आएंगे, तो ये एस पी अपॉन सी पी हो जाएगा is equal to four by three. Okay, अब हम क्या करेंगे, इसको S P upon C P minus one, दोनों साइड एल एच एस और आर एच एस में माइनस वन सब्सट्रैक्ट करेंगे, तब भी इक्वेशन इक्वल ही होगा। ठीक है, अब इसको क्या लिख सकते हैं, S P minus C P upon C P is equal to four minus three upon three. अब दोनों साइड क्या करेंगे, हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते हैं, S P minus C P upon C P into hundred is equal to four minus three upon three into hundred. ये क्या आ गया, देखो S P minus C P upon C P into hundred, ये क्या है, गेन परसेंट के बराबर है। ठीक है, यानी ये टोटल क्या हो जाएगा, गेन परसेंट इसे हम लिख सकते हैं।
और यही हमें फाइंड आउट करना है, तो गेन परसेंटेज इक्वल टू क्या हो जाएगा, one by three into hundred, hundred upon three means thirty three upon one by three percent. मैंने आपको क्या बोला था, what is math? Math is nothing but is it subtraction, addition, subtraction, multiplication and division. मैंने क्या किया, एक बार यहां पर सब्सट्रैक्ट कर दिया, सब्ट्रैक्ट किया दोनों साइड, फिर क्या किया, मल्टीप्लाई कर दिया। तो क्या भाई एक तरह से ये गेम है, बस माइनस प्लस एडिशन सब्ट्रैक्शन करते जाओ, प्रैक्टिस करते जाओ, आपका क्वेश्चन बनता चला जाएगा। मैंने कुछ किया क्या, बस आपने जो क्लास वन टू तक जो पढ़ा था वही मैंने यहाँ पर किया है। आज से आपको याद रखना है कि math is nothing but it is a game, game of plus minus into and division. Okay alright, हमेशा याद रखना सिंप्लीफिकेशन आप लोग का बहुत कमजोर है, I know it. एक चैप्टर में यहाँ पर अलग से सिंप्लीफिकेशन का दूंगा, आपको कॉमन लेने में प्रॉब्लम आता है, आपको एलसीएम लेने में प्रॉब्लम आता है, मुझे सब मालूम है। और सारा प्रोग्रामिंग जो है, सारा कोर्स आपके लिए तैयार किया जाएगा इस तरह का। देखो क्या कह रहा है इसमें कि एक शर्ट है, कितने शर्ट है, वन शर्ट है, एक ए वर्ड यूज हुआ, ठीक है। एक शर्ट है हमारे पास, इस शर्ट को सेल आउट किया गया दो टू सेलिंग प्राइस में, दो सेलिंग प्राइस में। सपोज करो सेलिंग प्राइस फर्स्ट है ये और सेलिंग प्राइस सेकंड है ये। पहला जो सेल किया गया उसमें मैंने प्रॉफिट रखा फोर परसेंट का, दूसरा जो मैंने सेल किया उसको मैंने फाइव परसेंट प्रॉफिट रखा। ये देखो एज्यूम कर रहे हैं, जब एक ही शर्ट है तो दो बार कैसे बेचेंगे, एक बार बेच देंगे तब तो वो खत्म ही हो जाएगा ना शर्ट। तो हम यहाँ पर एज्यूम कर रहे हैं कि अगर हम मैं प्रॉफिट फोर परसेंट पर सेल आउट करूं या फिर प्रॉफिट फाइव परसेंट पर सेल आउट करूं तो जो दोनों का डिफरेंस होगा सेलिंग प्राइस का वो छः रुपया होगा। तो पहले तो हमें ये कैलकुलेट करना पड़ेगा कि सेलिंग प्राइस मैं निकालूं कैसे। पहले भी हम लोग ये क्वेश्चन इस तरह का बना चुके हैं कि अगर हम बोलते हैं कि सेलिंग प्राइस जो हम इस तरह से सेल करते हैं कि हमें प्रॉफिट हुआ रुपीज़ हंड्रेड, प्रॉफिट कितना हुआ रुपीज़ हंड्रेड, तो हमें कॉस्ट प्राइस निकालना है, ठीक है। अगर मैंने सेल किया रुपीज़ दो सौ में तो हम बोलेंगे क्या, हम बोले कि भाई मैंने दो सौ रुपये का शर्ट बेचा तो हमें सौ रुपये का फायदा हो गया, है ना। डेली लाइफ का वर्ड ये कि भाई मैंने दो सौ रुपये का शर्ट बेचा तो हमें सौ रुपये का फायदा हुआ, तो बताओ मैंने खरीदा कितने में। तो सामने वाला दोस्त तब बनाएगा इस क्वेश्चन को, तो कैसे बनाएगा कि भाई तुमने ठीक है प्रॉफिट इज इक्वल टू हम एस पी माइनस सी पी जानते हैं, प्रॉफिट है तुम्हारा सौ रुपया और तुमने सेल किया दो सौ में, तो कॉस्ट प्राइस हमारा कितना हो जाएगा, रुपीज हंड्रेड। अब यहाँ पर तो बहुत सिंपल दिया हुआ था, कोई परसेंटेज वर्ड यूज नहीं किया गया था, बस बोला कि भाई मुझे प्रॉफिट हुआ सौ रुपया। अगर यही बोलता कि भाई मुझे प्रॉफिट हुआ, मुझे प्रॉफिट हुआ पाँच परसेंट, अब लो भाई, अब बनाओ इस क्वेश्चन को। भाई मैंने सेल आउट किया, मैंने सेल आउट किया रुपीज दो सौ में, तो हमें प्रॉफिट हुआ फाइव परसेंट, तो कॉस्ट प्राइस बताओ। अब देखो यहाँ पर क्या है, ये भी कुछ नहीं है, इस परसेंट को हमें बस करना क्या है, एक नंबर में चेंज करना है। तो यहाँ पे हिडन होता है, क्या हिडन होता है कि आपने अगर फाइव परसेंट प्रॉफिट हुआ तो five percent profit on what, profit on five percent profit हुआ ऑन कॉस्ट प्राइस। ये वर्ड हमारा क्या है, हिडन है, इसे हमें जानना होता है। तो फिर से हम वही फॉर्मूला लगाएंगे, profit is equal to S P minus C P. हम प्रॉफिट हुआ five percent, five percent five hundred upon सौ, cost on, on cost price, cost price is equal to X, S P कितना है दो सौ माइनस कॉस्ट प्राइस कितना है एक्स, तो फाइव एक्स अपॉन हंड्रेड, एक्स को एल एच एस में लाया, X is equal to rupees two hundred, इसे सोल्व करेंगे one hundred five X is equal to two hundred into hundred. इस तरह से हमें कॉस्ट प्राइस निकल गया। तो देखो क्वेश्चन टफ कैसे हुआ, जब सिंपल मैंने बोला था कि प्रॉफिट है हमारा रुपीज हंड्रेड, तो फाइंड आउट कॉस्ट प्राइस बड़े आराम से निकाल दिया था आपने एस पी माइनस सी पी करके। लेकिन जैसे ही मैंने बोला कि मेरा जो है वो प्रॉफिट है फोर परसेंट, तो थोड़ा सा ट्विस्टेड हो गया। ट्विस्टेड इसलिए हुआ क्योंकि हिडन जो है four percent on cost price, ठीक है। तो अब आपको मालूम चल गया कि परसेंटेज को नंबर में कैसे कन्वर्ट करते हैं, और फिर आपने फिर बना दिया क्वेश्चन को। सेम क्वेश्चन यही है, यहाँ पर profit four percent, profit four percent, profit is equal to four percent on cost price, profit is equal to five percent on cost price. तो हम यहाँ पर एज्यूम करेंगे कि let cost price is equal to X, ठीक है। तो इसको फिर मैं बना दूंगा, तो सेलिंग प्राइस क्या हो जाएगा हमारा, X cost price plus profit. Selling price यही होता है ना, देख लो, profit is equal to S P minus C P, S P is equal to profit plus C P, तो प्रॉफिट माने सी पी प्लस प्रॉफिट, ये एक्स। अब profit is equal to four percent on cost price, ठीक है। सिमिलरली ये भी निकाल देंगे इसी तरह से। कॉस्ट प्राइस तो एक्स ही है, एक ही सेट है, तो हम ऐसा नहीं मान सकते कि कॉस्ट प्राइस एक्स और वाई मान ही नहीं सकते, बस एक ही सेट है। तो इसको भी एक्स प्लस फाइव परसेंट on CP. इसको मैं थोड़ा सा रब करता हूँ और अच्छे से बनाता हूँ। क्वेश्चन का मैटर तो समझ में आ गया, आप मीनिंग समझ में आ गया, प्रॉफिट ऑन एक्स परसेंट तो हम एसपी कैसे निकालेंगे, profit on, profit of rupees hundred तो सिंपल है, वो आराम से बन जाएगा। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि सेलिंग प्राइस कैसे निकालते हैं। सेलिंग प्राइस कुछ नहीं, वो सेम फॉर्मूला से ही निकालते हैं, profit is equal to S P minus C P से, ठीक है। बस मैटर को ये समझना है कि प्रॉफिट ऑन 4% का मतलब क्या होगा, profit of 4%, profit of 5% दिया हुआ हो, प्रॉफिट ऑफ रुपीज 100 दिया हुआ हो, तो किस तरह से हम लोग सेलिंग प्राइस फिर निकालते हैं। ये परसेंटेज को हम लोग एक नंबर में चेंज करते हैं, ये तो नंबर में दिया हुआ ही है, बस उसी मेथड से हम लोग ये बनाते हैं। हाँ, तो क्वेश्चन क्या करा, सेलिंग प्राइस हमें निकालना है। सेलिंग प्राइस क्या होता है, सेलिंग प्राइस यहाँ पर से हम लोग देख सकते हैं profit plus cost price. Profit कितना है, 4%, प्रॉफिट ऑफ 4%। 4% मीन्स क्या, 4% means 4% on cost price plus CP. CP को हम लोग एज्यूम किए हैं x, rupees x. X common लेंगे, four by hundred plus one is equal to one hundred four upon hundred into X. एक सेलिंग प्राइस ये निकला, <coughs> सॉरी, दूसरा सेलिंग प्राइस इसी तरह से क्या निकलेगा, 105 अपॉन 100 इंटू एक्स। अब सेलिंग प्राइस फर्स्ट और सेलिंग प्राइस 2 को जब सब्सट्रैक्ट करेंगे, जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें वैल्यू कितना दिया हुआ है, रुपीज 6, मतलब S P one minus S P two is equal to rupees six. S P one कितना है, one hundred four x upon hundred minus one hundred five x upon hundred is equal to rupees six. ये क्या सही है? नहीं, ये टर्म गलत लिखा हुआ है। हमें क्या लिखना चाहिए, one hundred five x upon hundred minus one hundred four x upon hundred is equal to six. ठीक है, क्योंकि ये बड़ा है तभी पॉजिटिव में आएगा, सिक्स रुपीज आएगा, पैसा तो कभी निगेटिव में आएगा नहीं। तो ये सोल्व आउट करेंगे तो क्या आएगा, x by hundred is equal to six means x is equal to rupees six hundred. X is equal to rupees six hundred और एक्स क्या है, एक्स हमारा कॉस्ट प्राइस है। तो कॉस्ट प्राइस हमारा कितना हो जाएगा, रुपीज सिक्स हंड्रेड हमारा आंसर। अब निकालना है सेलिंग प्राइसेस जो है वो, तो सेलिंग प्राइसेस क्या होगा, सेलिंग प्राइस आप एक ये सेलिंग प्राइस निकला, दूसरा ये निकला, तो 104 अपॉन 100 इंटू 600, एक्स का वैल्यू क्या है 600, 624 एंड 6, पहला आ जाएगा 624, दूसरा क्या आ जाएगा 630, ये आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगर आप लोगों को अभी भी कोई कंफ्यूजन हो ना तो आप हमारे आस्क डाउट में पूछें, हम आपको इससे भी थोड़ा सा सिंपल क्वेश्चन देने की कोशिश करेंगे। देखो ये भी जो है हमारा प्रीवियस क्वेश्चन, अब क्वेश्चन नंबर पर नहीं जाना, ठीक है, कि ये क्वेश्चन नंबर 20 कैसे आ गया, इसको आप लीव आउट करो। आप देखो यहाँ पर Rohit buys a geyser, buy किया गीजर रुपीज 3680 में, और सेल कितने की में किया, gain of seven one by two percent. मतलब हमें गेन सेल इस तरह से करना है कि हमें सेवन एंड हाफ परसेंट का प्रॉफिट हो। ठीक है, कहने का मतलब यह है, कहने का मतलब यह है कि बाय किया अगर 300 में तो हमें सेल आउट इस तरह से करना है कि हमें रुपीज 200 का प्रॉफिट हो। तो हमें रुपीज 200 का प्रॉफिट कब होगा, जब हम इसे सेल करेंगे 500 में। यानी हमने सेलिंग प्राइस कैसे निकाला, कॉस्ट प्राइस प्लस प्रॉफिट। और प्रॉफिट हमें कितना बोला था मैंने कि हमें सेल इस तरह से करना है कि प्रॉफिट हमारा 200 रुपया हो। तो इसका मतलब क्या है कि हमें सेल इस तरह से करना है कि गेन हमारा सेवन एंड हाफ परसेंट हो। ओके, तो गेन हमारा seven and half percent on cost price, ये हिडन होता है। तो गेन बराबर कितना हो जाएगा यहाँ पर, seven and half percent on CP, fifteen by two into percent का मतलब वन बाई हंड्रेड, सीपी कितना है, बाय मतलब सीपी 3680, वन जीरो से वन जीरो कैंसिल आउट, three two two four four nine two, three two six nine two seventy six, यानी गेन हमारा 276 है। गेन हमारा 276 है, यानी सेल कितने में करना पड़ेगा, जो हमारा कॉस्ट प्राइस है प्लस प्रॉफिट। कॉस्ट प्राइस है 3680, गेन हमारा 276 is equal to six five nine three nine five six answer. देखो टफ क्वेश्चन क्यों हुआ था, क्योंकि ये टर्म, टर्म जो है ना परसेंट में दिया गया था। यहां पर मैंने सिंपल लैंग्वेज में बोला कि बाय तो आपने 300 में कर लिए हो यार, लेकिन इस तरह से बेचना कि 200 का कम से कम फायदा होना चाहिए। तो भाई यानी कि हम 500 का बेच देंगे तो 200 फायदा हो जाएगा ना हमारा। उसी तरह से इसमें बोला कि भाई ठीक है बाय तो किया आपने इतना में, लेकिन सेल ऐसा करना कि आपका सेवन एंड हाफ परसेंट फायदा हो। अब लो भाई आ गया परसेंट वर्ड आ गया, अब क्या करें? उसमें तो सिंपल नंबर बोला गया था, तो नंबर बोला गया था तो आराम से कैलकुलेशन, जब हमें फॉर्मूला नहीं भी मालूम है तब कर दिया हमने। अब परसेंट आया तो क्या करेंगे? तो कुछ नहीं भाई, परसेंट आया तो इसको नंबर में कन्वर्ट करो। नंबर में कैसे कन्वर्ट होगा? Gain is equal to seven and half percent on CP, ये ऑन सीपी हिडन होता है। इस तरह से नंबर आ गया 276 में। अब हम बोल सकते हैं कि भाई आपने बाय किया 3680 में, इसमें तुम प्रॉफिट कर दो 276 रुपीज, तो अब सेल करो तो कितने में सेल करोगे? कॉस्ट प्राइस में प्रॉफिट ऐड कर दोगे, उतने में सेल आउट कर दोगे। क्वेश्चन है ना सिंपल, बिल्कुल डेली लाइफ से मिलता जुलता, बस थोड़ा सा एक परसेंट वर्ड यूज कर देता है तो क्वेश्चन टफ हो जाते हैं। मीनिंग नहीं समझ में आता इसलिए टफ हो जाता। यहाँ पर मीनिंग क्या था, बस इस चीज को हमें मतलब समझना था, मीनिंग समझना था। फिर से मैं बोल रहा हूँ कि math is nothing but plus minus multiplication and division and understanding of understanding of meaning and conversion of mathematical sentence into English sentence into mathematical equation. Okay, alright. ये क्वेश्चन भी जो है हमारे प्रीवियस क्वेश्चन की तरह है। उसमें क्या था, बाइंग प्राइस, बाइंग बाइंग दिया हुआ था, buying price means cost price दिया हुआ था। इसमें क्या दिया हुआ है, सेलिंग दिया हुआ है कि भाई हम लोग अगर सेल करेंगे 810 रुपए में तो हमें फायदा होगा। कितना का फायदा होगा, 8% का फायदा होगा। तो हमें पूछ रहा है कि भाई कॉस्ट प्राइस क्या होगा। ये सिमिलर इस तरह से है। अब इसको ये परसेंट है इसीलिए टफ है। अगर मैं एक नंबर में दूं तो आप आराम से बना दोगे, बोलोगे कि भाई मैंने सेल किया अगर 810 में तो हमें गेन हुआ, हमें गेन हुआ 10 रुपया। तो बताओ मैंने खरीदा कितने में, यानी कॉस्ट प्राइस कितना है, खरीदा कितना में मतलब बाय, बाय मतलब क्या, कॉस्ट प्राइस। तो आप आराम से बना दोगे। देखो आपने दोस्त को बोला भाई अगर मैंने 810 रुपए में खरीदा है तो मुझे 10 रुपए का नहीं, सॉरी भाई मैंने 810 रुपए में बेचा है तो हमें 10 रुपए का फायदा हुआ है, तो बताओ मैंने कितने में खरीदा। तो सिंपल आप दोनों का माइनस कर दोगे तो यानी भाई तुमने 800 रुपए में खरीदा और 810 रुपए में बेचा तो आपको फायदा हुआ 10%। ठीक है, अब बस ये आ गया परसेंट, सेम है ना। देखो S P S P gain gain C P निकालना है। अब परसेंट आया, परसेंट को आप चेंज कर दो नंबर में, परसेंट को चेंज कर दोगे नंबर में कैसे, ये 8% ऑन सीपी ये हिडन होता है, यानी 8 बाई हंड्रेड इंटू सीपी एज्यूम कर लेते हैं एक्स, इसका मतलब एट एक्स अपॉन हंड्रेड ये हो जाएगा। सीपी को एज्यूम क्या किया मैंने एक्स लेट, ठीक है। अब क्या फॉर्मूला लगाओ, gain is equal to, gain is equal to S P minus C P. Gain कितना है 810, एस पी कितना हो गया एट एक्स अपॉन हंड्रेड, सीपी कितना हो गया एक्स।
Eight hundred ten is equal to eight x minus hundred x upon hundred. Sorry, ये गलत ले लिया ना मैंने, ये तो, ये तो सही था, ठीक है, फिर से करता हूँ इसको, फिर से करते हैं इसे। क्या होता है, gain is equal to S P minus C P. Gain कितना दिया हुआ है, eight x upon hundred. S P क्या है, eight hundred ten, C P x, x को इस साइड लाएंगे, eight x upon hundred plus x is equal to eight hundred ten. Eight x plus one hundred eight x is equal to eight hundred ten into hundred. हम ये एज्यूम कर रहे हैं कि आपको जो है इतना सिंप्लीफिकेशन आता है, तो x is equal to eight hundred ten into hundred upon one zero eight is equal to rupees seven fifty answer. ठीक है, देखो इस क्वेश्चन को अगर आप चाहोगे फॉर्मूला से बनाने का, तो हम लोग क्या फॉर्मूला एक देखे थे, S P upon C P is equal to hundred plus gain percent upon hundred. अब क्या पूछ के रहा हमसे, परचेज यानी कॉस्ट प्राइस। तो कॉस्ट प्राइस क्या हो जाएगा, कॉस्ट प्राइस क्या हो जाएगा, cost price is equal to hundred upon hundred plus gain percent into S P. ठीक है, यस हंड्रेड हंड्रेड गेन परसेंट है एट दिया हुआ into S P, S P दिया हुआ है एट हंड्रेड टेन, यानी कि hundred upon one hundred eight into eight one zero. ठीक है, सॉल्व आउट करोगे तो रुपीज सेवन फिफ्टी आ जाएगा। देखो ऑल्दो ये आप लोगों को इजी लगा होगा, लेकिन आया कहाँ से ये फॉर्मूला, आया तो था वैसे ही जैसे मैंने बताया था। तो आप लोग कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करो और कॉन्सेप्ट से ही बनाना, फॉर्मूला से नहीं बनाना। होगा क्या, आपको इजी इजी क्वेश्चन तो आ जाएगा बनाने, फिर थोड़ा सा ट्विस्टेड आएगा ना तो वो फॉर्मूला पर फिट नहीं होगा, तो वो आपसे बनेगा नहीं, तो कहीं ना कहीं आप जो है क्या कॉन्फिडेंस लूज करोगे। तो कोशिश क्या करना कि मीनिंग समझने की कोशिश करो, डेली लाइफ से उसे, अ, कंपेयर करने की कोशिश करो और क्वेश्चन को बनाओ। यही है प्रॉफिट एंड लॉस। एल्स आप फॉर्मूला याद करके फॉर्मूला में पुटअप करने की कोशिश करोगे, फंस जाओगे। अब यहीं पर लिख देता है एट परसेंट या फिर gain is equal to one by eight of cost price. क्या किया आप बताओ, गेन इज इक्वल टू अगर लिख देता gain is equal to one by eight of cost price, तो यहाँ पर क्या गेन, गेन परसेंट नहीं दिया हुआ है, गेन दिया हुआ है, तो क्या फॉर्मूला पर बनता आपसे? नहीं। यानी कुछ क्वेश्चन फॉर्मूला पर बनता, कुछ क्वेश्चन नहीं बनता। आप जबरदस्ती फॉर्मूला पर फिट करने की कोशिश करते रहते और आपको, अ, प्रॉफिट एंड लॉस का क्वेश्चन नहीं बनता। इसलिए ट्राई टू अंडरस्टैंड, आपको क्वेश्चन जो बनाना है वो अंडरस्टैंडिंग से बनाना है।